हेलो नमस्कार, जय हिंद। हम लोग बात करने वाले हैं SSc gd के ऑफिशियल कटअप पर। SSc gd भर्ती 2024, इसकी ऑफिशियल कटअप के बारे में बात करने वाले हैं। इसकी कटअप कितनी जा सकती है, इंतजार अब खत्म हुआ आपका, क्योंकि कटअप मैं <clears throat> बता दे रहा हूँ लो जो लगभग एग्जैक्ट जाएगी कटअप, जितनी भी बताया हूँ लगभग एग्जैक्ट ही कटअप जाती है। हालांकि अंदाज तो अंदाज ही होता है, जरूरी नहीं है कि जितना बताए उतना ही जाए, लेकिन लगभग लगभग जाएगी। तो <clears throat> इसके कटअप के बारे में हम बताते हैं, उसके बाद ये भी बात करेंगे कि ऑफिशियल कटअप कब तक आ सकती है। तो इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में प्रोवाइड कराएंगे, तो वीडियो में बने रहें, बिना स्किप के वीडियो को पूरा देखें। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए वीडियो को, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर ले, जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको समय समय से मिलती रहे। और अगर आप जीएस से संबंधित किसी टॉपिक पर अध्ययन करना चाहते हैं, जीएस से संबंधित किसी टॉपिक पर विशेष अध्ययन करना चाहते हैं, जीएस के किसी भी टॉपिक पर, तो आप हमारे फाउंडेशन बैच को देख सकते हैं। फाउंडेशन, फाउंडेशन कोर्स यूट्यूब पर फ्री में अवेलेबल है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं, वीडियोज देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में पड़ी होगी, प्लेलिस्ट वाइज, तो वहां पर देख सकते हैं और अच्छी क्वालिटी के वीडियो का आनंद ले सकते हैं। आगे बात करते हैं हम, पहले बात करते हैं ईयर के संबंध में। ईयर जो है 2021 में, 2022-23 में और 2024 में वैकेंसीज कितनी आई थी, तो देखिए प-, लगभग 25,000 समथिंग वैकेंसी 2021 में आई थी, लगभग 50,000 समथिंग वैकेंसी 2022-23 में, और इसमें एक मिड है लगभग 26,000 वैकेंसी आई है। फॉर्म्स लगभग 71 लाख से अधिक पड़े थे 2021 में। 2022-23 में 54 लाख फॉर्म पड़े थे, 54 लाख से समथिंग, और 47 लाख से थोड़ा सा अधिक, 47 लाख से भी अधिक यानी फॉर्म पड़े हैं 2024 के वैकेंसीज में। तो <clears throat> फॉर्म के फॉर्म में देखें तो फॉर्म का घटता ही क्रम है, यानी कि फॉर्म इससे भी घटा है इसमें, और ये इसमें वैकेंसीज लगभग इसकी तुलना में लगभग आधी है। तो वैकेंसी ठीक ठाक है, कोई बहुत कमी भी नहीं है, बहुत ज़्यादा भी नहीं। सिलेक्शन की बात करें, अगर फिजिकल के लिए कितने लोगों को कट ऑफ किया गया था, शॉर्ट लिस्ट कितने लोगों को किया गया था, तो लगभग 12 गुना लोगों को 2021 में फिजिकल के लिए शॉर्ट लिस्ट किया गया था। लगभग 8 गुना लोगों को शॉर्ट लिस्ट किया गया था 2022-23 में। और इस बार कितने लोगों को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा इसके बारे में अभी बात करते हैं। इससे पहले हम बता दें आपको कि जो टॉप 5 हार्ड शिफ्ट के बारे में बताया जा रहा है कि टॉप 5 जो हार्ड शिफ्टेज हैं, जहां से <clears throat> पेपर हार्ड आया था इसलिए वहां की कटअप थोड़ी सी लो बन सकती है। तो पेपर हार्ड जो आए थे उसके बारे में बात करते हैं। देखिए 20 फरवरी का फर्स्ट शिफ्ट सबसे हार्ड माना जाता है। 20 फरवरी का फर्स्ट शिफ्ट जो हार्ड आया, जहां, जहां से एवरेज मार्क 90 से 92 नंबर के लगभग एवरेज बच्चों के मार्क्स आए हैं, जिसमें से क्योंकि ये सबसे हार्ड है तो इसमें नॉर्मलाइजेशन ज़्यादा होगा, तो इसलिए 25 से 27 नंबर तक नॉर्मलाइजेशन का लाभ मिल सकता है आपको। 20 फरवरी की थर्ड शिफ्ट में 92 से 94 एवरेज मार्क्स आया है, 92 से 94।
जिसमें से नॉर्मलाइजेशन का लाभ 23 से 25 तक नॉर्मलाइजेशन का लाभ मिल सकता है। 21 फरवरी की सेकेंड शिफ्ट में तिरानवे से पंचानवे के आसपास एवरेज मार्क आया है, जिसमें से 21 से 24 नंबर नॉर्मलाइजेशन मार्क्स मिल सकता है, नॉर्मलाइज मिल सकता है। 27 फरवरी की फ़र्स्ट शिफ्ट में पंचानवे से संतानवे एवरेज मार्क्स आया है बच्चों का, जिसमें से 17 से 21 नंबर नॉर्मलाइजेशन मार्क्स मिल सकते हैं। और 22 फरवरी का सेकेंड शिफ्ट, जिसमें से निन्यानवे से 100 के आसपास मार्क्स आए हैं, उसमें से 15 से 17 क्वेश्चंस, सॉरी सत्रह, पंद्रह से 17 नंबर्स नॉर्मलाइज मार्क में मिल सकते हैं आपको। ये हार्ड शिफ्टेस हैं, तो यहाँ से नॉर्मलाइजेशन मार्क, नॉर्मलाइज, नॉर्मलाइज के बाद, नॉर्मलाइजेशन के बाद जो मार्क्स हैं अधिक मिलेंगे यहाँ से, सबसे अधिक इसमें। तो इस प्रकार से नॉर्मलाइजेशन मार्क मिल सकते हैं। आप अपना देख सकते हैं कि आप किस शिफ्ट में थे। उसके बाद जो टॉप फाइव इजी शिफ्ट है, इजी शिफ्ट थे तो इजी शिफ्ट के बारे में बात कर लेते हैं। इजी कौन से थे, जैसे थर्टी मार्क का शिफ्ट, थर्टी मार्च का शिफ्ट, इसे इजी शिफ्ट बताया जा रहा है थर्टी मार्च वाले को, जिसमें एवरेज मार्क्स लोगों का 115 से 118 तक, 120 तक भी या इससे भी अधिक गया हुआ है, जिसमें नॉर्मलाइजेशन लगभग जीरो होगा अथवा एक दो तीन होगा, तो जीरो से लेकर तीन तक नॉर्मलाइजेशन मार्क्स आपको मिल सकते हैं इसके फायदे। 22 फरवरी के सेकेंड सॉरी फर्स्ट शिफ्ट में 112 से 115 क्वेश्चन, 112 से 115 नंबर्स एक एवरेज नंबर्स आए हैं बच्चों के, जहां से 4 से 8 नॉर्मलाइजेशन का फायदा हो सकता है। 28 फरवरी के फर्स्ट शिफ्ट में, फर्स्ट शिफ्ट में 109 से 112 एवरेज मार्क्स मिले हैं, एक एवरेज मार्क्स आए हैं, जहां से 8 से 11 नंबर्स का फायदा हो सकता है नॉर्मलाइजेशन के तहत। 23 फरवरी के थर्ड शिफ्ट में 105 से 108 बच्चों के आए हैं एवरेज मार्क्स, जहां से 10 से 15 नंबर नॉर्मलाइजेशन का फायदा मिल सकता है। और 7 मार्च के फर्स्ट शिफ्ट में 102 से 105 क्वेश्चन आए हैं, जहां से 12 से 17 मार्क्स का फायदा हो सकता है। दरअसल हमने वीडियो अभी तक क्यों नहीं बनाया था, क्योंकि हमारे पास डाटा अवेलेबल नहीं था, और जब तक डाटा अवेलेबल नहीं होगा तब तक वीडियो बनाना उचित नहीं होगा, इसलिए हमने पूरा डाटा अवेलेबल हो जाने के बाद ही वीडियो बनाया, जिसमें हमें टाइम लग गया। तो इसलिए जो कटअप बताएंगे लगभग लगभग सही कटअप बताएंगे। ऑल स्टेट्स की, सभी स्टेट्स को पहली बात की अलग अलग स्टेट की कटअप भी अलग अलग जाती है, क्योंकि कंपटीशन अलग अलग प्रकार के होते हैं, इसलिए स्टेट को तीन भागों में बांटा गया है। एक रेड जोन टाइप ए, जहां से अधिक कटअप जाने की संभावना है, एक टाइप बी है जहां से ठीक ठाक कटअप जाने की संभावना है, एक टाइप सी है जहां से कम कटअप जाने की संभावना है। टाइप ए में आ जाएगा यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उत्तराखंड, हरियाणा, दिल्ली और हिमाचल प्रदेश, ये राज्य आ जाएंगे। टाइप बी में वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल, पंजाब, महाराष्ट्र, ओडिशा, छत्तीसगढ़, झारखंड और चंडीगढ़, ये सब स्टेट आ जाएंगे। अब बाकी सब स्टेट टाइप सी में आ जाएंगे, जैसे गुजरात, जम्मू कश्मीर, नागालैंड, गोवा, केरल, तमिलनाडु, ये सब स्टेट जो है कि और भी जो स्टेट बच रहे हैं ये सब टाइप सी में आ जाएंगे, ग्रीन जोन में आ जाएंगे, जहां से कटअप कम जाएगी। अब हम बात करते हैं एक्सपेक्टेड कटअप पर कि एक्सपेक्टेड कटअप, इसकी कटअप कितनी जा सकती है, इसके बारे में बात करते हैं। देखिए एक्सपेक्टेड कटअप यूआर के लिए हम बता रहे हैं, ओबीसी के लिए बता रहे हैं और एससी एसटी के लिए बता रहे हैं। एससी एसटी में थोड़ा सा अंतर भी हो सकता है क्योंकि एक्सपेक्टेड कटअप है तो <clears throat> और ईडब्ल्यूएस का ओबीसी के लगभग बराबर मान सकते हैं, तो ईडब्ल्यूएस का कटअप लगभग लगभग नियर अबाउट ओबीसी के आसपास ही जाती है, तो इसलिए ओबीसी के लगभग बराबर मान सकते हैं ईडब्ल्यूएस। टाइप ए यानी कि रेड जोन में जो यूआर की कटअप है ये तिरसठ से पैंसठ क्वेश्चन के आसपास है, तिरसठ से पैंसठ क्वेश्चन, तिरसठ से पैंसठ क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं तो ये गारंटीड सक्सेस की कटअप है, गारंटीड सक्सेस में मिलेगा, यानी कि कोई ना कोई मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा। क्वेश्चन है, अगर नंबर आपको जोड़ना है, नंबर प्राप्त करना है तो इसका डबल कर देंगे तो नंबर मिल जाएगा, क्योंकि एक क्वेश्चन दो नंबर के थे। तो इतने नंबर बता रहा हूँ, क्वेश्चन बता रहा हूँ, क्वेश्चन आप टाइप ए में यानी कि रेड जोन में तिरसठ से पैंसठ क्वेश्चन आपके सही है तो गारंटीड सक्सेस है। ओबीसी के लिए उनसठ से अगर बासठ क्वेश्चन सही होते हैं आपके तो, आ, तो भी आप गारंटीड सक्सेस में हैं। और एससी एसटी के लिए बावन से पचपन क्वेश्चन आपके सही पाए जाते हैं तो बिल्कुल आप गारंटीड सक्सेस के सीढ़ियों में हैं। Type B, type B state में जहां ठीक ठाक कटअप जाने वाली है, अगर यूआर का कोई बावन से चौवन नंबर सही करता है बालक तो बारह से चौवन नंबर, सॉरी बावन से चौवन नंबर अगर सही क्वेश्चन करता है तो हंड्रेड परसेंट गारंटी सक्सेस है उसको। ओबीसी के लिए उनचास से बावन अगर करते हैं तो सफलता मिल सकती है आपको, और एस टी एस टी के लिए बयालीस से पैंतालीस क्वेश्चन अगर सही करते हैं तो सफलता मिल सकती है। नंबर के लिए डबल कर देंगे तो नंबर हो जाएगा। टाइप सी में इकतालीस से तिरालीस क्वेश्चन, टाइप सी में इकतालीस से तिरालीस क्वेश्चन यूआर के लिए, अड़तीस से चालीस क्वेश्चन ओबीसी के लिए, या बत्तीस से चौंतीस क्वेश्चन एससी एसटी के लिए अगर सही करते हैं तो हंड्रेड परसेंट गारंटी सक्सेस सफलता मिलेगी आपको। हमने बताया E W S O B C को, ओबीसी को ही अपना कटअप मान लेंगे ईडब्ल्यूएस के स्टूडेंट्स। अगर इतने क्वेश्चन आपके सही होते हैं तो उसके बाद नॉर्मलाइज्ड मार्क जो ही जुड़ेगा तो आप सबसे ऊपर हो जाएंगे और गारंटी रूप से आपको सफलता मिल जाएगी। अगर इतने क्वेश्चन आपके सही होते हैं या एक दो कम ही भी सही होते हैं, जी जो भी आप जिस भी कैटेगरी से अपना कैटेगरी समझ लेंगे, किस कैटेगरी से हैं, किस टाइप में है, किस जोन में है, रेड जोन में, येलो जोन में, या फिर कैटेगरी किस कैटेगरी में है, तो वहाँ से आप देख मिला लेंगे। अगर एक दो का एक दो क्वेश्चन कम ही भी होते हैं तो भी आप फिजिकल की तैयारी करें और फिजिकल की तैयारी करते रहें, क्योंकि फिजिकल में छट जाएंगे तो फिर कुछ नहीं होने वाला है, फिजिकल में नहीं छटना है। बाकी इतने क्वेश्चन अगर सही होते हैं या एक दो कम भी सही होते हैं इससे, तो आप जो है कि बिल्कुल परेशान ना हो, आप फिजिकल की तैयारी करें, आप फिजिकल के लिए हंड्रेड परसेंट कटअप में आएंगे। और इतने अगर सही होते हैं तो न केवल फिजिकल के लिए बल्कि बल्कि फाइनल कटअप में भी आ सकते हैं। तो ये एक्सपेक्टेड एक कटअप है, गारंटी नहीं है कि आयोग की कटअप यही होगी। आयोग की कटअप जल्द ही आपको आपके सामने देखने को मिल जाएगी। तो आयोग की कटअप क्या आती है उसके बारे में आएगी तो आपको जानकारी मिल जाएगी इस चैनल के माध्यम से। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। और जीएस से संबंधित किसी प्रकार का अध्ययन आपको करना है किसी सब्जेक्ट का, तो आप यूट्यूब पर ही हमारे फाउंडेशन बैच का प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, वहां से आप देख सकते हैं, वीडियोज को देख सकते हैं, या लाइव भी आकर, रोज लाइव भी आकर क्लास का आनंद ले सकते हैं। Dron gs research center के साथ बने रहने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।